दूदू कर जल रही इमारत जापान के क्योटो में आग का तांडव जापान के आस्मान में आग का गुवार जापान का क्योटो शहर आग के तांडव का गवा बना जब वहां के एनिमेशन स्टूडियो में एक शक्स ने आग लगा दी इस आग जनी में अब मरने वालों की संख्या बढ़ कर 23 हो गई है जबके दरजनों लोग खायल बताय जा रहे हैं पुलिस के अनुसार 41 वर्षी एक व्यक्ती तीन मंजला क्योटो एनिमेशन कमपनी के स्टूडियो में घुसा और वहां उसने जोलनशील पदार्थ का छड़काव किया बताया जा रहा है कि इलाके में मौजूद दोगों को सबसे पहले धमाकों की आवाज सुनाई दी उसके बाद इमारत से काला धुआ निकलने लगा गौरों के जिस वक्त आग लगी तब तीन मंजिला इमारत में करीब सतर लोग काम कर रहे थे आग पाज घंटे तक लगी रही इसके बाद अगनी शमन कर्मियों ने इस पर काबू पाया जापान के प्रधानमंत्री सिंजो आबे ने इस घटना को भया वह बताया और म्रतकों के प्रति समवेदना जताई बताने कि उस व्यक्ति को फोरण बाद ही रासत में ले लिया गया उसे जली हुई हालत में अस्पताल ले जाया गया